गुड मॉर्निंग बच्चों। तो देखिए, कल हमने लास्ट सोलहवां आपका क्वेश्चन किया था चार दशमलव छः का। तो आज हम आगे बढ़ेंगे और विविध उदाहरण करेंगे सारे, ठीक है? विविध उदाहरण तीस से लेके चौंतीस तक के, यानी पाँच आपके विविध उदाहरण हैं, ये कर लेंगे और कल विविध प्रश्नावली शुरू होगी। तो जितना अभी तक पढ़ा है विविध उदाहरण यानी मिसलिनियस एग्जाम्पल्स, यानी सारे जितने भी आपने चार दशमलव एक से लेके चार दशमलव छः तक पढ़ा था, उसके बीच से ही कोई ना कोई प्रश्न यहाँ पर दिए गए होंगे, ठीक है? हो सकता है किसी प्रश्नावली से, किसी एक्सरसाइज से दिए हों और किसी से नहीं दिए हों, लेकिन होंगे प्रश्न उन्हीं के बीच से। तो अब देखना है कि हम लोगों ने कितना सीखा। तो चलिए सबसे पहले उदाहरण तीस देखो क्या है। यदि ए बी सी धनात्मक हों और भिन्न हो, धनात्मक और भिन्न, इसका मतलब सुना, धनात्मक मतलब पॉजिटिव होगी और भिन्न मतलब अलग अलग हो, ठीक है, कोई बराबर ना हो, मतलब ए बी के बराबर ना हो, बी सी के बराबर, कोई भी बराबर ना हो, अलग अलग हो, ठीक है। तो आपको क्या दिखाना है, दिखाइए कि delta equals to A B C, B C A और सी ए बी, इसकी वैल्यू क्या है, कह रहा है ऋणात्मक हो यानी नेगेटिव आए। कहने का मीन्स अगर आप इस ए बी सी को पॉजिटिव और अलग मान के चलो एक दूसरे से, तो जो इसको सॉल्व करोगे तो ये क्या आना चाहिए, नेगेटिव आना चाहिए। तो अब इसको करना थोड़ा सा अलग सा है, है आसान, कहने का मतलब बस आपको थोड़ा समझना है। तो चलिए फिर इसको सॉल्व करते हैं। तो इसको सॉल्व करने के लिए सबसे मेन चीज़ दिखी कि जब आपको इस तरह से दिखता है A B C A B C ही दिख रहा है हर लाइन में, तो अगर मैं तीनों, पहली रो ये है आर वन, are to और आर थ्री, ठीक है, इन तीनों को अगर मैं जोड़ दूं आपस में तो देखिए ए बी सी बन रहा है A plus B plus C, और यहाँ B plus C plus है, ये भी A B plus B plus C ही है, और ये C plus A plus B यानी ये भी A plus B plus C ही है। तो पहला काम R one tends to R one plus R two plus R three. तो इससे क्या हुआ कि जो आर वन है वो A plus B, A plus B plus C, A plus B plus C ये बन गया तीनों में, ठीक है। तो हमने क्या किया फिर इसके बाद बाकी रो ऐसे ही रही, इसको हमने बाहर ले लिया तो तीनों की जगह वन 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 हो गया। उसके बाद अब आपको पता चल गया है जब वन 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 है तो इसके बारे में मैं आपको सिखा चुका हूँ कि जब तीनों जगह वन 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 है तो इन दो को जीरो बनाओ। कैसे बनाओगे, इसमें से इसको घटाओगे, इसमें से इसको घटाओगे, या किस कुछ भी करो। चलो एक बार मैं इसको बना रहा हूँ तो सी टू यानी ये पूरा सी टू है, ये सी थ्री है, सी वन कॉलम है ये। तो सी टू से किसको माइनस कर सकते हैं, चाहो तो आप सी वन को कर लो, चाहो तो सी थ्री को कर लो। तो यहाँ मैंने सी टू से सी थ्री को किया है माइनस, आप सी वन को भी करोगे तो आंसर लास्ट में जो आएगा वो अलग एक ही आएगा। यहाँ पर हो सकता है थोड़ा अलग हो, लेकिन लास्ट में एक जैसा ही आएगा, तो आपकी मर्जी। मैंने एक बार सी टू से सी थ्री को माइनस किया, सी वन और सी थ्री एक जैसे रहे, सिर्फ ये बदला, ठीक है। तो क्या इसमें इसको जीरो और C minus A, A minus B हो गया। अब उसके बाद फिर मैंने कहा चलिए सी थ्री को भी कर लेते हैं, दो जीरो कर लेते हैं तो एक से खोल लेंगे, आंसर आ जाएगा। तो हमने इसमें सी थ्री से सी वन को माइनस किया तो क्या आया, ये दोनों तो सेम रहे, ठीक है, और ये वन माइनस वन Zero, A minus B B minus C, ये लिख दिया है। अब बाकी देखो दो ज़ीरो होगी, एक ही बचा है तो पहली वाली रो को या पंक्ति को लेके सॉल्व करो, आंसर आ जाएगा। तो हमने ये तो ऐसे ही लिखा A plus B plus C और इसको वन लिया तो बनने वाली रो और कॉलम छिपकी है और ये चीज़ें यहाँ लिख दी। उसके बाद आप चाहो तो आगे माइनस ज़ीरो प्लस ज़ीरो भी लिख सकते हो क्योंकि इनसे ज़ीरो ही आना है, मैंने लिखा नहीं है, आपकी मर्जी। चलिए आगे बढ़ते हैं फिर। A plus B plus C ऐसे ही रहा और यहाँ पर इन दोनों को मल्टीप्लाई किया और इन दोनों को मल्टीप्लाई किया, माइनस, ठीक है, सिंपल है। बाकी सॉल्व कर दिया, सभी को अंदर मल्टीप्लाई करके ओपन करा, इधर इसका स्क्वायर ओपन किया और माइनस अंदर किया तो सारे साइन चेंज हो गए और इस तरह का बन गया, ठीक है। उसके बाद अब आपने क्या किया कि चलिए minus A square minus B square minus C square इस तरह से लिखा, फिर minus A B minus A B और प्लस टू ए बी है, दोनों को सॉल्व करोगे तो प्लस ए बी बन जाएगा, प्लस ए बी फिर प्लस बी सी और प्लस सी ए, ये सारे लिख दिए, ठीक है। फिर इनमें से माइनस कॉमन लिया क्योंकि माइनस ए स्क्वायर ऐसे कहीं होता नहीं है, तो पूरे में से माइनस कॉमन लिया, ये यहाँ लिखा है, तो ये प्लस के हो गए तीन तो, और ये तीन माइनस के हो गए, ठीक है। अब देखो जब इतने पे पहुँचे तो आपने क्लास नाइन्थ या टेंथ पे कहीं एक जगह देखा होगा कि इसकी वैल्यू और इसकी वैल्यू सेम होती है। ये थोड़ा सा आपको ध्यान रखना पड़ेगा, भाई यहीं पर थोड़ा सा इंपॉर्टेंट काम है, बाकी सब तो आपको आता ही है, ठीक है। क्या ध्यान रखना पड़ेगा आपने कि जो ये A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus C A होता है, ये ए माइनस बी का whole square plus B minus C का whole square plus C minus A का होल स्क्वायर के इक्वल होता है। क्लास नाइन्थ का एल्जेब्रा वाला यानी आपका जो दो दशमलव पाँच है उसकी प्रश्नावली के अंदर ऐसा प्रश्न दिया गया है, सिद्ध कीजिए कि इतना बराबर इतना, इसके आगे पीछे कुछ जोड़ा है उसने, तो आपको ये थोड़ा ध्यान रखना है। तो क्लास नाइन्थ से है ये वाला हिस्सा, ठीक है, ऐसा नहीं है कि हमने कहीं पढ़ा नहीं है, तो ये इसके बराबर आ जाएगा। फिर उसके बाद अब इतने पे काम ख़त्म। अब आपको पता है कि जो ए बी और सी थे ये तीनों ही क्या थे, धनात्मक थे, पॉजिटिव, और साथ में ये डिफरेंट थे, यानी ये भिन्न थे, एक दूसरे से अलग थे। तो यानी ये जीरो तो नहीं आ सकता, ये भी नहीं आ सकता, ये भी नहीं आ सकता, क्योंकि जब ए और बी बराबर ही नहीं है तो ए माइनस बी करने पर जीरो नहीं आएगा, कुछ ना कुछ आएगा संख्या। अब हो सकता है ये ऋणात्मक संख्या आए, इसका वर्ग करोगे तो फिर धनात्मक हो जाएगा। यहाँ पे भी ऋणात्मक आ सकता है, स्क्वायर करने पे धनात्मक, ये भी धनात्मक हो जाएगा, तो यानी ये पूरा हिस्सा तो धनात्मक है, ठीक है। अब साथ में ए बी और सी तीनों धनात्मक थे, कहा हमने पॉजिटिव थे, तो तीनों को जोड़ोगे तो पॉजिटिव ही तो आएगा, धनात्मक ही आएगा, यानी ये धनात्मक, ये धनात्मक और आगे ऋण है। अब ऋण में प्लस और माइनस प्लस को आप करोगे तो लास्ट में माइनस ही आना है, तो ये माइनस यानी इस पूरे का मान जो हमने हल किया ये ऋणात्मक आ गया और यही हमें सिद्ध करना था, सीधे हम प्रूव्ड लिख सकते हैं।
समझ गए? ये चीज़ तो धनात्मक ही होगी, तीनों धनात्मक हैं। ये चीज़ कैसे धनात्मक हुई मैंने सिखा दिया। अब दोनों धनात्मक और माइनस प्लस माइनस होता है, फिर माइनस और प्लस फिर माइनस ही होता है, तो लास्ट में माइनस ही आना है। तो इस तरह से आपका ये सिद्ध हो जाएगा। बस इतना सा ध्यान रखना है कि ये जो वैल्यू है ये इसके बराबर होती है। क्लास नाइन्थ में पढ़ा है, कॉपी खोलो या बुक खोलो और आप जाकर देख लो कि नाइन्थ की एक्सरसाइज 2.5 निकालो, ठीक है, अलजेब्रा वाली बीजगणित, बीजगणितीय संक्रियाएँ हैं शायद हिंदी में, तो उसको निकालो और उसके बाद देखो कि क्या ये है या नहीं है, ठीक है। चाहो तो इसको सॉल्व करो, यही आएगा, ठीक है। चलिए फिर अगले क्वेश्चन में चलते हैं। आसान था, ठीक है, कोई खास इतना नहीं था। अगला कह रहा है कि बहुत आसान, ये ए पी है, ठीक है। तो क्या कह रहा है, यदि A B C, A B और सी तीन नंबर हैं, तीनों समांतर श्रेणी में हो, यानी एरिथमेटिक प्रोग्रेशन में हो, ठीक है, ए पी हमने पढ़ा है, तो डेल्टा इक्वल्स टू इतने की वैल्यू क्या होगी कह रहा है, इस पूरे को सॉल्व करो कह रहा है, यानी इसको सॉल्व करेंगे और कहीं पर इसका यूज हो रहा होगा। तो पहले हमने ये हमने पढ़ा है क्लास इलेवेंथ में या क्लास टेंथ में भी आप बोल सकते हो, टेंथ में एपी पढ़ी थी हमने काफ़ी ज़्यादा। तो वहाँ पर क्या पढ़ा था, अगर तीनों क्या हैं एपी में हों तो क्या होता है, जो बीच वाला नंबर है ये पहले और दूसरे के क्या एवरेज के बराबर होता है, ठीक है। यानी कि जो बी होगा, बीच वाला बी, वो होगा ए प्लस सी बट्टे दो के बराबर। फिर दो को इधर ले आओगे तो two B equal to A plus C आएगा। चाहो तो यहाँ पर आप लिख सकते हो कि B equal to A plus C बट्टे दो। जब ए पी में है तो इसका मतलब मैंने यहाँ पे लिखा है, और फिर इसको two B equal to A plus C जो हमने लिख दिया है इक्वेशन वन, ताकि जहाँ ज़रूरत पड़ेगी वहाँ हम रख लेंगे, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, फिर अब बाकी कुछ नहीं है, इसको सॉल्व करना है। सॉल्व करने के लिए देखो काफ़ी आसान चीज़ दिख रही है। अगर पहले और तीसरे को जोड़ोगे तो क्या आएगा, सिक्स वाई प्लस टेन आएगा, और उसमें से ही इसका दुगना करो तो इसका दुगना भी सिक्स वाई प्लस टेन ही होता है। यानी आर वन और आर थ्री को जोड़कर are to के डबल में से घटा दो तो जीरो आ जाएगा पहला वाला। ऐसे यहाँ पर भी देखो, अगर इस और इसको जोड़ो और फिर इसमें से इसके दुगने से घटा दो तो जीरो आ जाता है। तो हमने क्या किया इसको देखते हुए, R one tends to R one plus R three को जोड़ा, माइनस टू are to कर दिया, are to के दुगना को घटा दिया। तो उससे हुआ क्या कि ये और ये तो जीरो आ गए, लेकिन ये वाला देखो इन दोनों को जोड़ोगे तो eighteen y plus A plus C आएगा। इसमें से माइनस इसका दुगना घटाओगे तो माइनस अठारह वाई माइनस टू बी आएगा। अब देखो अठारह वाई अठारह वाई कट गया, A plus C minus two B बचा, तो A plus C minus two B मैंने यहाँ पर लिखा हुआ है, ठीक है। बाकी ये दोनों लाइनें सेम रहे। अब क्या होगा, आपने यहाँ देखा था कि two B equal to A plus C है ये, तो आप अगर ए टू बी को इधर ले जाओ तो A plus C minus two B equal to zero आ जाएगा।
तो A plus C minus two B zero आ जाएगा यहाँ से यहाँ से रख दी यहाँ पर वैल्यू। तो अब तीनों जीरो हो गई है शुरू के ये, और बाकी दो लाइनें बची हैं। अब आपको पता है कि किसी भी डिटर्मिनेंट या सारणिक में अगर एक पंक्ति के सारे अवयव, एक रो के सारे एलिमेंट्स अगर जीरो हों तो वो पूरा का पूरा सारणिक की वैल्यू भी जीरो होती है। तो ये जीरो के इक्वल आ जाएगा। हमने प्रॉपर्टीज पढ़ी थी जब सारणिक की, ठीक है, डिटर्मिनेंट की गुणधर्म पढ़े थे, तो वहाँ पर ये चीज़ थी, तो बराबर जीरो आ जाएगा, बस सीधे जीरो। और यही चीज़ यानी आपको उत्तर निकालना था कि इसका, इसकी वैल्यू क्या होगी, तो इसकी वैल्यू जीरो आ गई, ठीक है। तो ये हमारा आंसर आ गया, ये रहा, समझिए। तो ये भी आसान। अगला जो सबसे इम्पोर्टेंट और काफ़ी ज़्यादा शानदार प्रश्न है, इसके अगर ये पेपर में आ गया तो कई सारे लोग नहीं बना पाएंगे। ऐसे ही एक दो प्रश्न मैंने पीछे पे भी पढ़ाए थे, ठीक है, और मैंने बोला था कि ऐसे डिटर्मिनेंट से एक क्वेश्चन चार नंबर में आपका आता ही है, हर साल आता है और किताब से ही आता है, उदाहरण भी पढ़ लेना कहा था चार दशमलव दो में, और एक्सरसाइज भी पूरी की सीख लेना कहा था, ठीक है। तो जिसने सीखी होगी उसका अच्छा है, अब जिसने नहीं सीखी तो सीख लेना, और उसके साथ में ही ये सारे एग्जाम्पल भी सीखना जो यहाँ आए हैं मिसलिनियस में, क्योंकि यहाँ और वहाँ एक ही जैसे प्रश्न है, इनमें सब में से कोई एक प्रश्न एग्जाम में आएगा, ठीक है। चाहो तो पुराने पेपर देखो तो मिल जाएगा आसानी से। चलो फिर ज़रा आप देख लो, ज़रा इसको समझ लो कि आपको दर्शाना है, यानी कि आपको क्या करना है, so that delta equals to इतना, इत, इसकी वैल्यू इतने के इक्वल दिखानी है, तो इसको सॉल्व करना है, ठीक है, पहले वाले हिस्से को। तो इसको करते हैं फिर। सबसे पहला काम हमने क्या किया जो बहुत इंपॉर्टेंट है, जो हमने एक एक्सरसाइज के क्वेश्चन में भी किया था, ठीक है, कि हमने पहले पहले वाली रो को एक्स से, दूसरे वाली रो को वाई से और तीसरे वाली रो को जेड से मल्टीप्लाई किया था, किया था ऐसा एक जगह। अब हमने रो को मल्टीप्लाई किया था और मल्टीप्लाई करने के बाद कॉलम से एक्स को कॉमन लिया था, दूसरे कॉलम से वाई को कॉलम कॉमन लिया था और तीसरे से जेड को उभयनिष्ठ लिया था, यानी कॉमन लिया था, ठीक है। तो हमने क्या काम किया था, पहली रो, दूसरी रो, तीसरी रो को पहले को एक्स से, दूसरे को वाई से, तीसरे को जेड से मल्टीप्लाई किया था, ठीक है, और फिर कॉमन लिया था बाहर पहली से और दूसरे से और तीसरे से, ठीक है। ये ध्यान रखना, यही काम करना है। अब हुआ क्या कि जब हमने पहली रो और दूसरी और तीसरे को एक्स वाई जेड से मल्टीप्लाई किया तो ऐसे ही हवा में मल्टीप्लाई नहीं हो जाएगा, बाहर पर one upon X Y Z भी रहेगा, डिवाइड भी करोगे बाहर पर, समझ रहे हो। एक्स वाई जेड अपने मन से नहीं लाए हैं हम, बाहर पे हमने डिवाइड भी किया है एक्स वाई जेड से और अंदर मल्टीप्लाई भी किया है एक्स वाई जेड से, ताकि वो X Y Z X Y Z cut के वन होता, समझ रहे हो। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, कई बार हम ये तो ध्यान रख लेते हैं लेकिन ये भूल जाते हैं। तो हमने क्या किया, ये one upon X Y Z बाहर रखा पहले, ठीक है, ताकि अंदर मल्टीप्लाई जो किया, पहली रो में भी एक्स से मल्टीप्लाई किया है, देखो यहाँ पर, दूसरे में वाई से किया है, और तीसरे में जेड से किया है, तो ये चीज़ें आई हैं, ठीक है, देख सकते हो। बाकी यहाँ पर एक्स से किया, एक्स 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 तीनों जगह लिया, और फिर वाई से किया सेकंड को, और थर्ड को जेड से किया। उसके बाद कॉमन लिया तो लिखा है मैंने C one C two C three में से क्रमशः एक्स वाई जेड उभयनिष्ठ यानी कॉमन लेने पर, तो आप चाहो तो लिख सकते हो और बिना लिखे भी आप समझ सकते हो। पेपर के लिए लिखा है मैंने, पेपर के टाइम अगर यहाँ पे पहुँचो तो याद रहे कि हाँ हमने कॉमन लिया था। तो देखो यहाँ से अगर मैं एक्स कॉमन लूँगा तो एक एक्स से एक्स तीनों से बाहर आ जाएगा, ये देखो, तो बचा क्या वाई प्लस जेड का square, Y square Z square. ऐसे यहाँ से वाई कॉमन लूँगा तो दिख रहा होगा वाई तीनों जगह है, तो जो बचेगा वो वाली चीज़ यहाँ पर लिखी है। और ऐसे ही जब जेड कॉमन लोगे, ठीक है, तो यहाँ जेड है, यहाँ जेड है, यहाँ भी जेड है, तो जो बचेगा एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर और एक्स प्लस वाई का स्क्वायर, ये लिख दिया, इतना लिखा। अब इसके बाद इससे हुआ क्या कि हमें देखो बाहर क्या निकालना है ना, या तो हमें ये निकालना है या ये, तो मैं x plus Y plus Z निकालने की कोशिश कर रहा हूँ। तो अब देखो उसके बाद क्या हुआ, उसके बाद अब देखो अगर हम इसमें और इसमें माइनस कर दें इनको, जैसे पहले फ़िलहाल इसको तो नहीं करेंगे फर्स्ट वाले को, इसको कर दें, सी एक्स टू स्क्वायर में से वाई इसको माइनस कर दें, सी टू में से सी वन को माइनस कर दें, और सी थ्री में से भी सी वन को माइनस किया है, दोनों में से। देखना क्या होगा, सी टू में से सी वन को माइनस किया, सी थ्री में से सी वन को माइनस किया, ये तो ऐसा ही रहा। यहाँ माइनस किया तो क्या हुआ, X square minus Y plus Z का whole square, Y plus Z का whole square minus Y square, और ये तो जीरो हो गया। ऐसे ही X square minus Y plus Z का होल स्क्वायर, ठीक है, और Y square minus Y square तो जीरो हो गया, और एक्स प्लस वाई का whole square minus Z square हुआ। इससे क्या होगा, अब देखो ये A square minus B square का फॉर्मूला है, है X square minus Y plus Z का होल स्क्वायर, एक्स जो है वो ए है और वाई प्लस जेड जो है वो बी है। तो ये क्या होगा, X A square minus B square क्या होता है, एक ब्रैकेट में ए प्लस बी और एक में ए माइनस बी। तो इस तरह से हमने इसको ओपन कर दिया, A plus B A minus B. A minus B करते समय X minus Y minus Z हो जाएगा, क्योंकि अंदर जाएगा माइनस, समझे। ऐसे यहाँ भी ओपन किया, एक्स प्लस जेड ये भी सेम वही है, X plus Z plus Y, X plus Z minus Y. यहाँ भी किया X plus Y plus Z, X minus Y minus Z, और लास्ट में यहाँ भी किया X plus Y plus Z और X plus Y minus Z, चार जगह हो गया। अब इससे हुआ क्या कि पहले इसको अगर दूसरे कॉलम को देखो तो X plus Y plus Z दोनों जगह, तीनों जगह है, जीरो के साथ भी होगा, कॉमन आ जाएगा एक बार। दूसरा यहाँ भी देखो X plus Y plus Z इसमें भी है, इसमें तो होगा ही और इसमें भी है, तो एक इस वाले कॉलम से और इस वाले कॉलम से कॉमन आ जाएगा, नहीं स्क्वायर आ गया common, X plus Y plus Z का स्क्वायर कॉमन आ गया बाहर। मोस्ट इंपोर्टेंट इसलिए लिखा है, खाली नहीं लिखा है, ठीक है। और तो बचा क्या फिर, ये बचे और यहाँ ये साइड के बचे होंगे, ठीक है, और इधर भी यही साइड के बचे होंगे, तो इनको हमने यहाँ लिख दिया।
अब उसके बाद क्या काम करना है, इतना हमसे हो गया, अभी और काम बचा है। क्या बचा है कि हम लोग क्या कर रहे हैं, आर वन में से are to और आर थ्री को अगर देखो ये वाई प्लस जेड का होल स्क्वायर इसको ओपन करो तो y square plus z square plus two y z बनेगा। अब आपको नीचे वाई स्क्वायर और जेड स्क्वायर इनमें दिख रहा है, अगर इनको घटा दो तो वो वाई स्क्वायर और जेड स्क्वायर कैंसिल हो जाएंगे, खाली टू वाई जेड बचेगा। तो हमने यही काम किया कि आर वन से are to और आर थ्री को माइनस कर दिया, ये are to are three वैसे ही हैं, माइनस किया तो देखो यहाँ टू वाई जेड बच जाएगा, यहाँ माइनस किया तो कुछ कैंसिल होंगे और माइनस टू जेड बचेगा। इस यहाँ करोगे तो यहाँ पे भी क्या होगा, आ, यहाँ पर, हाँ यहाँ पर गलती हो रखी है, ठीक है, ये गलत है क्योंकि यहाँ पर क्या आएगा, x minus y minus z ही आएगा। तो यहाँ पर रुकते हैं और इसको सही करते हैं। हाँ ठीक है, तो ये गलत नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि देखो आर वन से are to और आर थ्री दोनों को माइनस करना, इसमें से जीरो माइनस करोगे फिर माइनस ये भी करोगे तो कुछ कैंसिल होंगे और माइनस टू वाई बचेगा। इधर पे भी इसमें से इसको और इसको दोनों को माइनस करोगे तो कुछ कैंसिल होंगे और टू माइनस टू जेड बचेगा। गलत नहीं है, ठीक है, सिर्फ इसमें से इसको नहीं घटाया है, इसमें से इसको भी और इसको भी, तीनों को घटाया है, समझे हो, तब इसलिए हो रहा है। इतना आ गया समझ में। अब इसके बाद देखो दो तरह के काम हैं, अब मैं दोनों तरीके आपको बता रहा हूँ। मैंने नीचे काट रखा है, अगर ये गलती हुआ था तो मैंने इसकी फ़ोटो क्यों खींची, तो इसका एक रीज़न है, इसीलिए मोस्ट इम्पोर्टेंट है, ठीक है। ठीक है, तो ये मैंने काटा हुआ क्यों रखा है, ये पहले से ही रखा हुआ है, हाँ, कोई मैंने अलग से नहीं किया अभी। तो ये इसलिए रखा है कि मैं एक दो चीज़ें आपको बताना चाहता हूँ। यहाँ पर काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट ये क्वेश्चन हो जाता है। पीछे जो काम किया हमने वो काम तो ठीक था, तो ये काम मैंने इसलिए किया क्यों, क्योंकि देखो इससे पीछे भी काफ़ी काम कर रखे हैं, वो भी इम्पोर्टेंट हैं, उसकी वजह से भी इम्पोर्टेंट है क्वेश्चन, लेकिन इसकी वजह से ज़्यादा है क्योंकि अगर आपने ये वाला स्टेप ले लिया ना तो आपका क्वेश्चन गलत हो जाएगा, और दूसरा वाला स्टेप लिया तो सही हो जाएगा। वही मैं आपको सिखाना चाह रहा हूँ इस क्वेश्चन में कि बुक में तो दूसरा स्टेप लिया है सीधे, लेकिन जब मैंने खुद किया तो मैंने देखा कि इस स्टेप से गलत हो रहा है। तो क्वेश्चन तो गलत है नहीं, दो आंसर हो सकते हैं इसके। पहला क्या है, देखिए मैंने क्या किया कि ये टू जेड है और ये टू माइनस टू वाई है और ये टू वाई जेड है। तो मैंने क्या काम किया कि मैंने इस कॉलम से इसको माइनस किया, लेकिन इसको मैंने वाई से मल्टीप्लाई कर दिया, तो ये माइनस टू वाई जेड हुआ, ये प्लस टू वाई जेड, और तो इनको अब आपस में लूँगा जोड़ूंगा तो ये जीरो आ जाएगा, ये वाला ये जीरो हो जाएगा। ऐसे ही मैंने क्या किया, इसको मैंने जेड से मल्टीप्लाई किया तो माइनस टू वाई जेड हुआ और इसके साथ में जोड़ दिया तो ये जीरो हो जाएगा। ठीक है, यही काम किया, देखो जीरो हो जाएगा। और फिर ऐसे ही कुछ करते करते सॉल्व किया तो लास्ट में ये x plus y plus z का square plus two x square y square z square और इस तरह का आया। यहाँ पर एक गलत आ रहा है कि ये वाई स्क्वायर और जेड स्क्वायर ये स्क्वायर में आ रहे हैं, अगर ये स्क्वायर में नहीं आते तो हमारा आंसर सही आया था।
ठीक है, हमें ये तो चाहिए टू एक्स वाई जेड और ये क्यूब बन जाता, लेकिन ये गलत आ रहा है। तो इसका मतलब कि इसके एक तरह से अगर हम इस तरह से कर रहे हैं तो गलत आ रहा है, यानी क्वेश्चन गलत है, ये हमने नहीं सोचना है। एग्जाम में ऐसे क्वेश्चन आएगा ये वाला, तो अगर वहाँ पे तुम यही चीज़ सोचोगे कि ये गलत कैसे आ गया है, कोई गलत तो नहीं छाप दिया, प्रिंट तो नहीं हुआ, गलत क्वेश्चन तो नहीं आया है, तो आप छोड़ आओगे, आप कहोगे भाई इसके नंबर मिल जाएंगे पूरे। तो ऐसा नहीं होता है, हमने गलत किया है, ठीक है, हमने किया तो गलत नहीं है, हमने काम तो सही किया है, लेकिन ये इस वाले मेथड से करोगे तो गलत हो जाएगा। दूसरा तरीका देखो जिससे सही हो रहा है वो क्या है, तो ये मैं सोचता रह गया कि आखिर ऐसा कैसे हो सकता है कि इसके दो आंसर कैसे आ रहे हैं। तो आप लोग एक बार देखना इसको, फ़िलहाल देख लो, अगर आपको कहीं पता चले कि कुछ गलती की थी मैंने तो हो सकता है कि फिर उसको सही कर लेंगे और फिर कर लेंगे, लेकिन जहाँ तक मैंने देखा तो कुछ भी ऐसा दिखा नहीं मुझे। मैंने यहाँ पर क्या काम किया मैं सिखा देता हूँ, टू वाई जेड इसमें भी है, इसमें भी होगा, इसमें भी होगा, तो मैंने ये पूरा कॉमन ले लिया, तो ये वन बचा यहाँ, ठीक है। और ऐसे मैंने यहाँ से वाई कॉमन लिया है इस वाली रो से, ठीक है, और इस वाले से मैंने जेड कॉमन लिया है, और जो बचे हैं वो लिखे हैं और फिर सॉल्व कर दिया है। तो एक बार खुद करके देखो और पता चलेगा कुछ मिस्टेक है तो बताना, बाकी जहाँ तक मैंने देखा तो कोई मिस्टेक नहीं है, और इस तरह से हम कर रहे हैं तो हमारे आंसर में ये आ रहा है, ठीक है। हाँ, एक तरीका हो सकता है जिससे आप सही, हाँ ये चीज़ ठीक है समझ में आ गया क्या गलत हुआ है। मैंने देखो y, इसको y से मल्टीप्लाई किया ना, इस वाले को, किसको, सी टू वाले को, और इस वाले को किससे किया मैंने, देखो जेड से किया। तो हमने एक गलती कर रखी है कि जब हमने मल्टीप्लाई किया तो बाहर पे हमें डिवाइड भी करना चाहिए था one upon y into z, समझे। हाँ ये काम करोगे, यहीं से करोगे, सही करोगे इसको, तो हम क्या करेंगे यहाँ पर वन अपॉन वाई जेड लिखेंगे नीचे, यहाँ पर भी वन अपॉन वाई जेड लिखेंगे और वाई जेड और वाई जेड कट जाएगा। सिर्फ दो जगह लिखेंगे, कहाँ पर लिखेंगे, एक यहाँ पर वन अपॉन वाई जेड लिखेंगे क्योंकि हमने अंदर मल्टीप्लाई वाला काम किया है, और यहाँ पे भी वन अपॉन वाई जेड लिखेंगे जब कॉमन लिया, और फिर वाई जेड वाई जेड कट जाएगा, तो यहाँ पर वाई जेड नहीं होगा, एक ही होगा, यहाँ भी एक ही होगा, और हमारा आंसर ये इस तरह से करना है आपने। यहाँ देख लो, बस बिल्कुल अब सही हो गया है। तभी मैं सोच रहा था कि आखिर मिस्टेक ऐसे नहीं हो सकती, तो ये यहाँ पर वाई जेड वाई जेड ही रहेगा, यहाँ पे अपॉन में वाई जेड है, ठीक है, और यहाँ पर भी, तो ये हमारा आंसर आ जाएगा। फिर ये क्यूब बना देगा, तो ये आपका आंसर इसी से करोगे, दूसरी मेथड से नहीं करोगे, इससे करोगे बस, दूसरे से नहीं करोगे, तो फिर किताब में दिया ही है, उससे करेंगे तो फिर हमने अपना दिमाग कहाँ लगाया, ठीक है। तो ये काम करोगे, यहाँ पर आपका ये प्रूव हो जाएगा, ये क्यूब हो जाएगा, plus two into two x y z होगा, ठीक है। समझ गया ना क्या किया हमने, हमने यहाँ पर जब हम वाई टू को वाई सी टू को वाई से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो बाहर पे डिवाइड भी तो करना पड़ता है, अभी पीछे सिखाया था। और जब सी थ्री को जेड से मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ पे डिवाइड भी तो करना पड़ेगा जेड से, तो इसीलिए ये काम फिर वाई जेड नीचे भी रहेगा। कॉमन आपने इस वाले से वाई लिया, इस वाले से जेड लिया, इस वाले से टू वाई जेड लिया, ठीक है।
ये देख लो, यहाँ से वाई जेड, एक जगह से वाई, एक जगह से जेड, ठीक है। तो इतना काम करोगे ये कट जाएगा, ये नहीं होगा, बाकी फिर सॉल्व किया नॉर्मल तरीके से आंसर आ गया। तो ये वाला हिस्सा मैं दिखाऊंगा नहीं दूसरा, क्योंकि इसकी ज़रूरत नहीं है, कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है, ठीक है। चलो फिर आगे देखते हैं, उदाहरण तैंतीसवां है। इसमें कह रहा है कि आव्यूहों के गुणनफल, यानी इसको और इसको मल्टीप्लाई करते हुए इसका यूज करना है। इन दोनों को मल्टीप्लाई कर रहे हैं ना हम, खाली मल्टीप्लिकेशन नहीं दिया है। इस मल्टीप्लिकेशन का यूज करो और नीचे दिए गए समीकरण इकाई का हल करो, यानी नीचे दिए गए जो हमें इक्वेशन दी गई हैं इनका सॉल्यूशन निकालो, एक्स निकालो, वाई निकालो और जेड निकालो, तीनों फाइंड करने हैं, लेकिन इन दोनों के मल्टीप्लाई का यूज करना है। अब मैं इसका यूज करना सिखाता हूँ। जरा इस पूरे ऊपर को देखो और इसको देखो, इससे इससे क्या निकालना होता है आपने, एक ए निकालना होता है, एक एक्स निकालना होता है और एक बी निकालना, तीन तो निकालने होते हैं ना। ए निकालोगे तो क्या आएगा, ए बताओ सिर्फ मुझे, पहले वन माइनस वन टू, इन सभी के कोफिशिएंट है ना, ठीक है। इधर एक्स का है नहीं तो जीरो टू और माइनस थ्री, इधर थ्री माइनस टू और फोर, माइनस टू और फोर, ये हुआ। अब इसके बाद आपको पता है इसको निकालने के लिए डिटर्मिनेंट ए निकालोगे, फिर एडजॉइंट ए निकालोगे, एडजॉइंट ए के लिए भी सेकेंडर्स निकालोगे, इसके उनको रखोगे एक तरीके से, फिर A inverse equal to one upon determinant A into adjoint A निकालोगे। बहुत लंबा काम है, लेकिन आपसे बोला है कि इस ऊपर वाले का यूज करो। अब जरा देखो ये जो ये हमने ए निकाला ना, ये और इसका पहला वाला देखो, ये देखो दोनों सेम है, ये और ये दोनों है नहीं सेम, तो इससे यहाँ से हेल्प मिलने वाली है। अब जरा समझना, मैंने इन दोनों को मल्टीप्लाई किया, काफ़ी आसान है, करना आता है आपको। इससे तीनों रो को करोगे तो तीन एलिमेंट आएंगे, फिर दूसरी रो से तीनों कॉलम को करोगे तो दूसरे वाले के एलिमेंट, तीसरे से तीनों को करोगे तो तीसरे वाले के। ये तो सीखा है, सॉल्व किया तो ये आया। अब मैंने बोला कि ये चीज़ क्या है, ए है, ए को अगर किसी दूसरे वाले से मल्टीप्लाई करके आपका आई आ रहा है, ये आई तो है ना, तो क्या होता है ये A into A inverse equal to I, यही तो होता है। ए इंटू बी बराबर अगर आई आए तो ये जो बी है वो पहले का व्युत्क्रम होता है। ये हमने सीखा था, पहले का इन्वर्स होता है। कहाँ सीखा था, सेट में सीखा था, पहले चैप्टर में, समुच्चय वाले चैप्टर में, और दूसरे में भी कहीं पर इसका यूज हुआ था और यहाँ भी यूज हो रहा है। तो हो क्या रहा है कि हमने जब इन दोनों को मल्टीप्लाई किया तो हमको ये आई मिला और इससे हमें पता चला कि जो ये दूसरा वाला है ये पहले का व्युत्क्रम है, तो हमारे पास ए इनवर्स जो है वो ये आ जाएगा। अब हमें उतना लंबा काम नहीं करना है क्योंकि हम इतने से आ गया हमें, तो ए इनवर्स इक्वल टू मैं लिख दूंगा इस चीज़ को जो दिया है ये।
और एक्स क्या होगा, एक्स तो एक्स वाई जेड जो निकालने हैं समीकरण, और बी क्या होगा, वन वन टू, बी क्या होगा, ये वाला, ये जो होते हैं ये तो होता है वन वन टू बी होता है, और एक्स वाई जेड जो है ये एक्स होता है, और ए तो आपको पता ही है सभी के कोफिशिएंट को लोगे तो ए आएगा, ठीक है। तो इतनी चीज़ें हो गई। तो अब आपको तीनों मिल गई हैं, आपको इन्वर्स भी मिल गया है जिसके लिए बहुत लंबा काम था वो पहले ही मिल गया, क्योंकि इन दोनों को मल्टीप्लाई करने पर क्या आ रहा था, आई आ रहा है, और आई आ रहा है तो ये दूसरा वाला जो है पहले का व्युत्क्रम होगा, इन्वर्स होगा, और पहला भी दूसरे का इन्वर्स है, लेकिन फिलहाल हमें पहले का इन्वर्स चाहिए क्योंकि पहला वाला ये जो है ये ए की तरह ए ही है पूरा, ठीक है। तो अब हमको आता है कि जो हमें इक्वेशन दी है उसको हम A x equal to B लिख सकते हैं, तो x equal to A inverse B लिख सकते हैं, और इसमें हमने वैल्यू रख दी एक्स की, ए इनवर्स की और बी की। इन तीनों को इससे मल्टीप्लाई किया और इसको इनसे मल्टीप्लाई किया, इसको इससे मल्टीप्लाई किया, तो ये हो गया। सॉल्व किया तो ये जीरो फाइव थ्री आया, x equal to zero, y equal to five और जेड इक्वल टू थ्री हो जाएगा। यही आपका आंसर है, समझ गए। तो काफ़ी आसान प्रश्न है, बस उसका यूज करो कह रहा है तो यूज करना आना चाहिए, और जितना सीखा है पुराना वो सब ध्यान होना चाहिए, ठीक है। चलिए लास्ट वाले उदाहरण की ओर चलते हैं, चौंतीसवां बहुत छोटा सा है, आसान भी है। आपको prove that this equals to this करना है। बाकी देख रहे होगे कि क्या अलग है, लास्ट वाली रो जो है वो पूरी सेम है, ठीक है। और जो फर्स्ट और सेकंड है इसको ही थोड़ा अलग बनाना है, ए सी पी बनाना है, दूसरे वाले को बी डी क्यू बनाना है, और आगे वन माइनस एक्स स्क्वायर लाना है। दिमाग में हमारे आएगा कि कैसे मैं वन माइनस एक्स स्क्वायर लाऊं, तो एल एच एस को लिया, कैसे आएगा ज़रा एक बार समझो इसको पहले। अगर हम फर्स्ट वाले में से सेकेंड को घटाएं, माइनस करें, तो हो रहा है माइनस, कुछ नहीं हो रहा है, कुछ कट नहीं रहा है मेरे ख्याल से। लेकिन अगर दूसरे वाले में देखो, जैसे यहाँ बी एक्स है ना और यहाँ पर बी है, अगर मैं इसको बी से बी दूसरे वाले को एक्स से मल्टीप्लाई कर दूँ और फिर घटाऊँ तो बी एक्स बी एक्स कट जाएगा और A minus x A x square बचेगा। क्या बचेगा, अगर मैं दूसरे वाले को एक्स से मल्टीप्लाई करके माइनस कर दूँ तो पहले वाले में ए माइनस क्या बचेगा, ए बचेगा माइनस ए एक्स स्क्वायर बचेगा। अब इसको ज़रा कॉमन लो तो ए को वन माइनस एक्स स्क्वायर आ रहा है, तो यही काम करना है। क्या करना है, R one minus x R two, तो ये बचा ए माइनस एक्स स्क्वायर, यहाँ C minus C x square क्योंकि डी एक्स और डी एक्स कट जाएंगे, P minus P x square क्योंकि क्यू और क्यू एक्स यहाँ पर होगा तो कट जाएंगे। तीनों में देखो अगर कॉमन लोगे तो ए यहाँ one minus x square, C लोगे तो one minus x square, P लोगे तो वन माइनस एक्स स्क्वायर। इसको बाहर ले लिया, ए सी और पी बचा, बाकी सेम ही है। अब देखो इतना करने के बाद पहली और तीसरी लाइन तो सेम आ गई जो आंसर निकालना है, और ये भी आ चुका है, बस इसको लाना है अलग। इसको क्या लाना है, बी डी और क्यू लाना है। तो कैसे आएगा बी डी क्यू, जब ए एक्स वाला हट जाए तो क्या करेंगे, are to में से आर वन को अगर एक्स से मल्टीप्लाई कर लोगे और घटा दोगे तो हो जाएगा काम। तो हमने क्या किया, R two minus x R one किया, तो इससे हुआ क्या कि ये ए एक्स और यहाँ ए एक्स कट जाएगा, खाली बी बचेगा, सी एक्स और सी एक्स कट जाएगा, खाली डी बचेगा, पी एक्स और पी एक्स कट जाएगा, खाली क्यू बचेगा। और इसके बाद देखोगे तो सब दिख रहा होगा तुम्हें, ये और ये आ गया, यही चीज़ आर एच एस है और यही हमें प्रूव करना था जो हमने कर लिया। तो समझ में आ गया होगा मेरे ख्याल से, पूरा कंप्लीट समझ में आ गया होगा। इसके अलावा और कुछ है नहीं इसमें अलग, बस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपको पता है कौन सा वाला था मोस्ट, और बाकी भी सारे इंपॉर्टेंट हैं, कोई ऐसा मत सोचना कि आसान है। पेपर हंड्रेड परसेंट अगर पेपर है हमारा तो उसमें से सिक्सटी परसेंट पेपर ईजी क्वेश्चन से ही बनता है, फोर्टी परसेंट पेपर क्वेश्चन जो होता है वो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन और जो टफ होते हैं थोड़े से उनसे बनता है। तो इसलिए कभी भी ईजी क्वेश्चनों को फालतू मत लेके चलना, उनको भी सीखना और जो टफ हैं उनको ज़्यादा ध्यान देना, क्योंकि वो अगर पेपर में आएंगे तो टाइम वेस्ट होगा और बनेंगे नहीं, समझ रहे हो ना। तो दोनों तरह की चीज़ें करनी है। तो कल करेंगे चलो फिर विविध प्रश्नावली। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।